नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। आज Cabinet की बैठक थी, बिहार सरकार के तमाम जितने मंत्री थे इस Cabinet की बैठक में शामिल हुए और तमाम जितने सरकारी सेवक हैं जो Pension भोगी हैं उन सभी के लिए खुशखबरी है। बिहार सरकार ने महंगाई भत्ता को बढ़ा दिया है और 1 जुलाई 2022 की तिथि से ही ये महंगाई भत्ता जो है वो प्रभाव में आएगा, यानी कि वो भी प्रभावी है। आप समझ सकते हैं, इस बात की जानकारी Cabinet की मीटिंग के बाद दी गई है। वित्त विभाग की ओर से जानकारी ये दी गई है। आज Cabinet की बैठक हुई है, इसके बाद जानकारी ये मिली है कि केंद्रीय पुनरीक्षित वेतन संरचना में वेतन और Pension प्राप्त कर रहे राज्य सरकार के सरकारी सेवकों, Pension भोगियों, पारिवारिक Pension भोगियों को दिनांक एक सात दो हज़ार बाईस यानी कि 1 जुलाई 2022 के प्रभाव से ही 34% के स्थान पर 38% महंगाई भत्ता राहत की स्वीकृति के संबंध में जो Cabinet की मीटिंग हुई उसमें यह मोहर लग गई। यानी कि जो महंगाई भत्ता है पहले 34% मिला करती थी। राज्य सरकार के तमाम जितने सरकारी कर्मचारी हैं, जितने Pension भोगी हैं, जिन्हें Pension मिलता है, उन्हें अब 34% की जगह 38% महंगाई भत्ता मिलेगा, यानी कि 4% महंगाई भत्ता जो है वो बढ़ा दिया गया है। जितने राज्य सरकार के कर्मचारी हैं उनके लिए खुशखबरी है। नीतीश कुमार की Cabinet की बैठक में एक बड़ा जो एजेंडा है उस पर मोहर लगा है। देखिए, ऐसे कई सारे एजेंडों पर मोहर लगे हैं, चाहे वो जल संसाधन विभाग में आ, कई सारे पदों पर स्वीकृति करने की बात हो, जहां पर कनीय अभियंता जो हैं वो रखे जाएंगे। इसके अलावा तमाम जितनी बातें हैं वो इस Cabinet में चर्चा हुई है। लेकिन सबसे बड़ी जो सौगात है वो राज्य के कर्मचारियों को मिली है। जो सरकारी कर्मचारी हैं, जो राज्य सरकार के से वेतन लेते हैं, काम करते हैं, उन्हें अब 4% अधिक महंगाई भत्ता मिलेगा, यानी कि जो उनका महंगाई भत्ता है वो अब बढ़ा हुआ ही मिलेगा। इसके साथ साथ क्योंकि इसे 1 जुलाई 2022 से ही लागू करने का आदेश दिया गया है, तो जो पहले के भी जितने महंगाई भत्ते होंगे अन्य महीनों के, वो भी जोड़कर उनके सीधा अकाउंट में दे दिया जाएगा, जैसे उनकी सैलरी में ऐड होकर मिलता है। तो आप समझ सकते हैं राज्य के जितने सरकारी कर्मचारी हैं उनके लिए नीतीश कुमार की सरकार ने ये तोहफा दिया है। देखिए, जब से बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी है, जो दावे किए गए थे, जो वादे किए गए थे, चाहे वो बेरोजगारी को लेकर के हो, रोजगार सृजन करने को लेकर हो, नौकरियां सृजन करने को लेकर हो, कई सारे विभागों में आपने देखा है कई सारे पदों पर अब बहालियां निकाली जा रही हैं और नोटिफिकेशंस जारी किए जा रहे हैं। आज की भी Cabinet की बैठक में कई सारे विभागों में जो रिक्त पदें थी उस पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाए, इस पर भी मंजूरी मिली है। तो ऐसे में राज्य सरकार एक तरफ जहां युवाओं को नौकरी को लेकर के तोहफे दे रही है, कई सारे विभागों में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर भी जो नौकरियां मिलती हैं, उस पर भी मोहर लग रही है। और एक तरफ जो राज्य कर्मचारी हैं, जो पेंशनधारी हैं, जिनके परिवार के लोग Pension पर जी रहे हैं फिलहाल, राज्य सरकार उन्हें Pension देती है क्योंकि उनके ही परिवार के जो सदस्य थे वो राज्य सरकार के कर्मचारी थे, हो सकता है भले वो अभी ना हो, उन सभी को अब चौंतीस के बदले अड़तीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिलेगा। इस वक्त की बड़ी खबर निकल के आ रही है। नीतीश कुमार की Cabinet में बड़ा फैसला हुआ है, जिससे जितने राज्य के कर्मचारी हैं, जितने सरकारी कर्मचारी हैं, उन सभी के चेहरे पर मुस्कान आई होगी, क्योंकि कोरोना काल के बाद महंगाई भत्ता नहीं बढ़ रहा था और अब महंगाई भत्ता जब बढ़ा है तो कहीं ना कहीं लोगों को काफी इससे राहत मिलेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज लाइक करें। धन्यवाद।